आज हम प्याज की बहुत ही टेस्टी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना के तैयार करेंगे। बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में लाजवाब। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत है आपका jyotikipakshala में। तो चलिए फ्रेंड्स, इस लाजवाब सी प्याज की सब्जी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है यहाँ पे 20 से 25 छोटे वाले प्याज, जिसे छीलकर धो लिया है और फिर ऊपर नीचे के पार्ट्स को कट कर दिया है। और उसके बाद इसमें हम जड़ी साइड से नहीं, ऊपर साइड से दो कट लगाएँगे इस तरह से। ये देखिए, दो कट लगा देंगे ताकि इसमें ग्रेवी नमक अच्छे से जा सके। ये देखिए, इस तरह से एक और कट करके दिखाती हूँ। तो इसी तरह से सारे प्याज में हम कट लगा लेंगे। और फिर पहले हम मसाला देख लेते हैं। तो मैंने तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार पांच लहसुन की कली और दो बड़ा टमाटर लिया है, साथ में एक बड़ा प्याज बारीक कट करके। प्याज को छोड़कर बाकी सभी को हम पीस लेंगे। अब हम हमारे इधर इधर साउथ में आम मिल रहा था तो मैं इसमें आम डालूंगी। तो आप ना आमचूर पाउडर या फिर इमली इसमें डाल सकते हैं। तो मैं एक साइड का ये इतना सा पार्ट्स को ये घिस करके फिर मैं इसमें यूज करूँगी। ये देखिए, चलिए अब कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें डाल देंगे हम तीन चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे धुआं आने तक। उसके बाद डाल देंगे इसमें हम प्याज जो कट करके हमने रखा था और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, दो मिनट हो चुके हैं। तो बस दो मिनट ही फ्राई करना है। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ये हमने प्याज को निकाल लिया है। अब सेम कढ़ाई में सेम तेल में, अब तेल नहीं डालेंगे, हम फ़ोरन डालेंगे। तो फ़ोरन में हमने लिया है यहाँ पे आधा आधा छोटा चम्मच लिया है राई, जीरा, kalaunji, मेथी और दो पिंच हींग। तो अगर कोई चीज़ आप नहीं खाते हो ना तो उसको स्किप कर दीजिए और नहीं तो सारे चीज़ डालिएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। ऊपर से हम बारीक कट करके जो प्याज रखे थे ना उसे डाल देंगे, आठ से दस करी पत्ता। फ्रेंड्स, अगर आप सरसों तेल खाते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि सरसों तेल में ही बनाएं।
अब हमने जो मसाला पीस के तैयार किया था टमाटर वाला, उसे डाल देंगे और इसमें कुछ बेसिक मसाला डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, ये कलर के लिए Kashmiri lal mirch, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और ये रेगुलर तीखा लाल मिर्च है। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना भी पसंद हो आप डाल सकते हैं इसमें। अब इसे हम भूनेंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो अगर आपको अंदाज़ा हो तो अभी डालिए, नहीं तो सब्जी प्याज डालने के बाद डालिएगा। मसाला में नमक डाल के भूनने से ना मसाला अच्छे से भुना जाता है। एक बार जब मसाला ये पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, अब इसमें हम डाल देंगे हमने जो आम को घिस के रखा था ना इसे, और इसे भी हम बस दो चम्मच डाला है। अब इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। मसाला को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है। तो मसाला को आप टोटल सात से आठ मिनट भूनिएगा। उसके बाद ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हम फेंटा हुआ दही डाल देंगे। तो एक कप दही है, तो जितना सब्जी बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग लीजिएगा। तो इस टाइम में ना फ्लेम को या तो लो कर दीजिए और नहीं तो ऑफ कर दीजिए और कंटिन्यू इसे चलाते रहिए। ऑफ करके डाल करके मिक्स करके फिर गैस को ऑन कर लीजिए और तब तक चलाते रहिए जिस जब तक कि इसमें से उबाल ना आ जाए। तो ये देखिए ग्रेवी में से उबाल आ चुका है ना। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, हमने जो प्याज भून के रखा था इसे डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे ना, जितना भी ग्रेवी की थिकनेस चाहिए उसके अकॉर्डिंग गर्म पानी इसमें हम डालेंगे। गर्म पानी डालने से ना कुकिंग का जो प्रोसेस है वो रुकता नहीं है।
तो ये देखिए, जितना भी आपको ग्रेवी पसंद हो, थिकनेस उसका गाढ़ा चाहिए या पतला, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें गर्म पानी डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करके और फिर कवर करके इसे चार से पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। चार से पाँच मिनट के बाद ये देखिए, आप बीच-बीच में एक से दो बार चलाते रहिएगा इस तरह से। तो ये pyaz ki sabji हमारा बनके तैयार है। तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसे दो मिनट के लिए और कवर करके पका लेंगे। फ्लेम को हम लो रखेंगे। दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी की थिकनेस और सब्जी हमारा कितना बढ़िया लग रहा है। अब हम ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी pyaz ki sabji, Gravy Wali Sabji बनके तैयार है। आप इसे पूरी के साथ, पराठा के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं और पाँच से सात मिनट के बाद आप देख सकते हैं सब्जी हमारा बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। कैसी लगी आज की रेसिपी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आप भी बना के एंजॉय करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय। जय राम जी की।